हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल इजी लन्नी पैसरीता फ्रेंड्स पिछली वीडियो में आपने दिखा था कि कैसे फंदे डालते हैं स्वाटर बनाने के लिए दो टाइप के फंदे मैंने आपको सिखाया थे इस बारी मैं आपको बॉर्डर बनाना से पहले प्रेंड्स तो जितने भी हैं आप बनाने के लिए उसके बाद पहली सलाई जब भी आप फंदे डालो उसमें पहली आती है वो सीधी लेने होती है आदेगे फिर धागे को पिछे से आगे को और यह इस तरह ले लिया इस तरह आपने पहले सलाई़ आपने जब भी आप बनाओ तो पहले चला आप इस तरह सिधी ले लेजिए इस तरह इस तरह आगे अब नेक्स सिलाए में यह जो हमने पहला फंदा लिया है इसको हमने ऐसे उठाना है बीना बुने ऐसे उठा लिया फिर यह हमने उल्टा आगे के लिए दर फंदा है तो यह गिनी कि यह उल्टा उठाया है इसके लवाद हमने क्या करना है सीधा बनाने के लिए एक हमने सीधा लेना एक उल्टा सीधे के लिए पीछे को ले लिया और फिर इस तरह ये सीधा बना दिया अब next जो फंदा है हमने उल्टा बनाना तो जो हमारा धागा है यह इस तर आगे रहना चाहिए तुपनी आगे के तरफ ले लिया और यह ऐसे इस फंदी के अंदर ऐसे डालना आगे से फिर इसको ऐसे करके यह दिख लिए ऐसे ऐसे करके इसमें लेना है ठीक है और इस तरह ब और आगे वाले फंदी के लिए ऐसे इसको आगे की तरब और एक फंदा उल्टा ठीके फंद पूरा बॉर्डर हमने ऐसे ही बनाने हैं पूरी स्लाइड लेने जी ऐसे ही जब हमने सीधा लेना थागा पिछे के तरफ करना है और जब उल्टा लेना है तो अगे वाली साइड को अगर गलत करेंगे तो वह डिजाइन गलत हो जाएगी वादर के जो डिजाइन है वह गलत हो जाएगा इसलिए ध्यान में रखें इस तरह बना दिया कि देखिए यह बूल्टी साइड और सीधी अब नेक्स्ट स्लाइड नेक्स्ट ट्राई में यह देखिए यह लग रहा है पता यहवाल इसमें जो आगे के तर इस तरह से बनावाए है एक स्ते और फंड़ा दिकरा यह तो छो उल्टे बाला फंदा है वह हम इन ऐसे लेलान है इस तरह लिया इस तरह ले लिया बीनड होने ठीक है फिर अब जो next बना है दिख रहा है हमें कि सिधा है तो हमने इस को सिधा बनाने के लिए पेशे धागा पिच्छी के तरफ लेके इस सीधा बनाना है यह नहीं कि सीधे फंदे पे सीधा उल्टे फंदे पे उल्टा बनाना है यह फिर सीधा फंदा यह उल्टा फंदा यह सीधा फंदा और यह उल्टा फंदा इसी तरह हमने सारा का सारा बॉडर बनाना है यह दिखे फ्रेंट्स यह है सिंपल मॉडर आज की वीडियो में बस इतना है अगर यह आपको समझ नहीं आए या कोई भी इसमें प्रोवन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शे में लिख सकते हैं आज की वीडियो अच्छी और यूसफूल लगे तो लाइक और शेर करना ना भूले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूले ताकि आपको मेरी नई वीडियो के अपडेट लगाता मिलती रहे